नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं टेंथ ऑफ फरवरी 2023 के बारे में। 10 फरवरी 2023 के इस दिन को आप सभी किस तरह से और ज्यादा अच्छा बना सकते हैं, कौन से वैदिक रेमेडीज करके आप सभी अपने जीवन में आ रही परेशानियां, खासकर लव लाइफ में आ रही परेशानियां या रिश्तों में आ रही दरार को खत्म कर सकते हैं, और कौन सा एंजल नंबर, कौन सा अफर्मेशन आज आपके लिए फेवरेबल रहेगा, और साथ ही साथ आज के दिन में अपने जीवन में लव लाइफ को और अच्छा करने के लिए क्या वास्तु टिप आपको फॉलो करना है, ये आप नोट कर लीजिएगा ताकि आपके जीवन में प्यार बना रहे और आपका दिन बहुत ही शानदार तरीके से निकलता हुआ नजर आए। तो नोट कर लीजिएगा एक एक करके सारी चीजें और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। देखिए, हम सभी जिस दौर से गुजर रहे हैं, हर दिन कोई ना कोई हादसा हमारी सिटी में, हमारे देश में और दुनिया में कहीं ना कहीं हो ही रहा है। अभी जो टर्की का जो भूकंप है वो आप सभी ध्यान से देख ही रहे हैं कि कितनी तबाही उस भूकंप की वजह से हुई है और किस तरह का माहौल यहाँ पर देखने को मिला है। इस वजह से हमारे जीवन में भी नकारात्मकताएं कहीं ना कहीं बढ़ जाती है और खासकर घर में कहीं ना कहीं प्यार भरा माहौल नहीं रह पाता और साथ ही साथ लव वंस के बीच में काफी ज्यादा परेशानियां आती हैं। अभी तो वैलेंटाइन डे वीक चल रहा है यहाँ पर और आप सभी पूरी कोशिश कर रहे होंगे कि आप सभी के लव वंस के साथ आपके रिलेशनशिप अच्छे रहें और प्यार बढ़ता जाए। साथ ही साथ आप सभी इस प्यार को एक अच्छे रिश्ते में कन्वर्ट करने की कोशिश भी जरूर कर रहे होंगे। तो इसी में आज की वैदिक रेमेडीज आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाली है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। देखिए, ये जो दिन रहेगा, इस दिन में एनर्जी लेवल काफी ज्यादा अच्छा है, पॉजिटिविटी बहुत ही ज्यादा अच्छी देखने को मिलेगी और इसकी वजह से आप सभी अपने मन की इच्छाओं को, मन की अभिलाषाओं को पूरा कर सकते हैं। इस तरह के भी योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। क्योंकि आज के दिन की पॉजिटिविटी और आज के दिन की एनर्जी काफी अच्छी है, इस वजह से सबसे पहली चीज मैं आज को जो आपको कहूंगा कि थोड़ा सा स्पिरिचुअलिज्म में इन्वॉल्व होने की कोशिश करिएगा। अपने लव वंस के साथ किसी अच्छी पवित्र स्थान पर जाकर के दर्शन करने की कोशिश करिएगा, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ आज के दिन में कोशिश करें कि थोड़ा सा समय एक दूसरे के साथ बिताने का प्रयास करें और अपने हाथ से एक दूसरे को कुछ मीठा, स्पेशली कुछ वाइट पदार्थ, वाइट मिठाई, वाइट मावा आप अगर खिला दें एक दूसरे को तो उससे भी काफी ज्यादा अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। आज किसी विशेष कार्य से अगर आपको बाहर जाना है तो आप ब्लू कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रेड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों ही कलर काफी शानदार रिजल्ट देने वाले रहेंगे।
साथ ही साथ आज के दिन में आप सभी कोशिश करिएगा कि कुमकुम का टीका अपने माथे पर लगा के रखें, इससे भी काफी अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। और सिल्वर अगर आज आप अपनी बॉडी पर रखेंगे, सिल्वर का कुछ भी पहन के रखेंगे तो आप सभी को काफी अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे, क्योंकि आज का दिन प्रॉस्पेरिटी का है, आज का दिन लव एंड हैप्पीनेस का है। तो इसीलिए आज इन छोटे-छोटे उपाय से आप अपने जीवन में लव, प्रॉस्पेरिटी और हैप्पीनेस को बहुत आराम से इन्वाइट कर सकते हैं। आज के दिन में जो अफर्मेशन है यहाँ पर, ये भी काफी ज्यादा पॉजिटिव है, क्योंकि आज का अफर्मेशन खुशियों को लाने का एक संकेत है और अपने दिन को और अच्छा बनाने का एक संकेत है। इसीलिए आज जब भी आप इस अफर्मेशन को रिकॉल करेंगे, आप थोड़ा सा रिलैक्स होकर के बैठिएगा और अपनी आंखें बंद करके जो चीज आप पाना चाहते हैं उस चीज के बारे में सोचिएगा और आपको सिर्फ एक सेंटेंस बोलना है कि I believe today I will get some good news. ये आपको बोलना है, I believe today I will get some good news. Good news जो है वो किसके कॉन्टेक्स्ट में है? वो चीज है जो आप सोच रहे थे, जो आप विजुअलाइज कर रहे थे, उसके बारे में आपको ये चीज बोलनी है कि उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड आज मुझे कहीं ना कहीं कोई अच्छी न्यूज, कोई अच्छी बात सुनने को जरूर मिल जाएगी। इस तरह की योग आपके जरूर बनते हुए नजर आएंगे। आज का जो वैदिक अफर्मेशन के बाद जो वैदिक एंजल नंबर है, ये भी आपके लिए काफी शानदार रहने वाला है। नोट कर लीजिएगा प्लीज, आज का एंजल नंबर 69668 बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही पॉजिटिव नंबर है। और आज के दिन जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करेंगे, आप उनका नाम लीजिएगा जो आपके पार्टनर हैं और जिनके साथ आप अपने रिश्ते को और भी ज्यादा स्ट्रांग बनाना चाहते हैं, क्योंकि आज का अफर्मेशन बॉन्ड बनाने के लिए, आज का एंजल नंबर बॉन्ड बनाने के लिए काफी ज्यादा अच्छा है। तो आज के अफर्मेशन और आज के एंजल नंबर से आप अपने पार्टनर्स के साथ एक केमिस्ट्री अच्छी कर सकते हैं, अपने चीजों को काफी ज्यादा अच्छा कर सकते हैं और रिश्तों में एक स्ट्रांग बॉन्ड यहां पर आप बना सकते हैं। इसी में आप एक और तड़का लगा सकते हैं गोल्डन विश के साथ। गोल्डन विश का जो टाइम रहेगा आज, ये काफी ज्यादा शानदार टाइम है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। दोपहर का समय रहेगा, दो बजकर तीस मिनट से लेकर के तीन बजकर तीस मिनट तक का समय रहेगा, जो कि काफी ज्यादा अच्छा समय है। इस समय में आप एक गोल्डन विश अपने दिमाग में सोचिएगा कि क्या इच्छा है जो आप पूरी करना चाहते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट यहां पर मैं जरूर कहूंगा कि वैसे तो गोल्डन विश आप किसी भी कॉन्टेक्स्ट में बोल सकते, किसी भी चीज को लेकर के बोल सकते हैं, बट अगर आज आप रिलेशनशिप को लेकर के कोई भी गोल्डन विश रखते हैं अपने पास, तो वो आपके लिए अच्छी रहेगी, क्योंकि आज का दिन रिलेशनशिप, बॉन्ड, केमिस्ट्री और एक इमोशंस के साथ काफी अच्छा रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। तो आज जब भी आप गोल्डन विश का समय में आप अपनी इच्छाओं को बोलें, आप अपने पार्टनर को इन्वॉल्व करते हुए उसमें कुछ इच्छा रखिएगा, वो जल्दी पूरी होते हुए नजर आ जाएगी। और जब ये रिजल्ट्स आपके पूरे होने लगे, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बता दीजिएगा कि तुरंत रिजल्ट मिला या थोड़ा डिले रिजल्ट मिला, बट रिजल्ट मिलने की प्रोबेबिलिटीज काफी ज्यादा अच्छी है।
आज के दिन में जो वास्तु टिप है आपका, ये भी आपके रिश्तों को अच्छा करने का प्रयास करेगा, आपके रिश्तों में प्यार को बढ़ाने का प्रयास करेगा और आपके रिश्तों में किसी भी तरह की दरार है, किसी भी तरह की परेशानियां हैं तो उसे दूर करने का प्रयास जरूर करेगा। क्या करना है आपके घर के, आपको अपने घर के वास्तु में, इसको नोट कर लीजिएगा प्लीज। सबसे पहली चीज, पहला काम, आज कोशिश करिएगा कि जब भी आप हस्बैंड वाइफ हो जाएं, कपल्स हो जाएं, आप कहीं समय एक साथ बिताएं तो कोशिश करें कि आप साउथ डायरेक्शन या स्पेशली साउथ वेस्ट डायरेक्शन के आसपास कहीं पर भी बैठ करके थोड़ा समय ज़रूर बिताइएगा। इससे आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। रात को जब भी आप सोएंगे, अगर आप साथ में सोते हैं तो डेफिनेटली आप दोनों को साउथ में सर करके सोना है आज के दिन में। स्पेशली अगर अलग-अलग भी सोते हैं तो भी मेरा सजेशन है कि आप साउथ में सर करके सोइएगा आज के दिन में। स्पेशली फ्राइडे नाइट जो हम बात कर रहे हैं उसमें साउथ के डायरेक्शन में सर करके सोना काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। इसके अलावा अपने बेडशीट्स जो आप बिछाते हैं बेड पर, उसका कलर अगर आप या तो लाइट पिंक और या फिर अगर आज आप येलो कलर बिछा दें और उसके बाद आप अपने रात को उस पर सोएं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। तो ये वो समय है जहां पर चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी रह सकती हैं। और साथ ही साथ एक और चीज़ कहूँगा मैं कि आज अपने लव वंस के साथ मिरर में एक साथ ज़रूर देखने की कोशिश करिएगा। इससे भी आपके रिश्तों में एक बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ बनेगी, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप डेवलप होगा और काफ़ी अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। सो, आज का दिन वैलेंटाइन डे वीक को एंजॉय करने का दिन है। आज का दिन अपने रिश्तों को अच्छा करने का दिन है। आज का दिन ये छोटे-छोटे उपाय करके अपने जीवन की परेशानियों को दूर करके एक नई खुशी को लाने का दिन है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसको फॉलो करेंगे और साथ ही साथ अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अगर कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और काम होने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा, भूलिएगा बिल्कुल भी मत। बाकी शॉर्ट वीडियोस आपको मिल जाएंगे, उसमें आपको कलर्स, नंबर्स, राशिज और साथ ही साथ आपको मिल जाएगा आज के बर्थडे का आंसर। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।